करती हुँ कि वे रिवोन का बटन दबाकर 508 अम्रिक भारत स्टेशनों के उन्हार विकास का शिलान्यास करें मैं आदर्णिया प्रधानमंत्री जी से विनम्र निवेदन करती हुँ कि इस एतिहासिक अवसर पर अपने प्रेरणादाई उद्बोधन से हम सभी का मार्ग दर्शिन करें नमस्कार देश के रेल मंत्री स्री अश्विनी वैश्णव जी कारकम्मे देश के कौने कौने से जुड़े केंत्रियम मंत्री मंडल के अन्य सदस्य विभिन राज्यों के गवर्नर मुख्य मंत्री गान राज्यम मंत्री मंडल के मंत्री श्री सामसद गण विधाय गण अन्य सभी महानुभाव और मेरे प्यारे भाई और बहनों विक्सित होने के लक्ष की तरफ कदम बड़ा रहा भारत अपने अमरित काल के प्रारंब में है नई उर्जा है नई प्रेणा है नए संकल्प है इसी आलोक में आज भारतियर रेल के इतियास में भी एक नए अध्याय की शुरुवात हो रही है भारत के करीब तेरा सो प्रमूख रेल्वे स्टेशन अब अमरित भारत रेल्वे स्टेशन के तोर पर विक्सित किये जाएंगे उनका पुनर विकास होगा आधुनिक्ता के साथ होगा इस में से आज पानसो आठ अमरित भारत स्टेशनों के पुनर निर्मान का काम शुरू हो रहा है और इन पानसो आठ अमरित भारत स्टेशन के निर्मान पर करीब पचीस हजार करोड रुपय खर्च किये जाएंगे आप कल्प ना कर सकते हैं ये देश के इंफ्रास्रेक्टर के लिए रेलवे के लिए और सबसे बड़ी बात है मेरे देश के सामान्य नागरिकों के लिए ये कितना बड़ा अभ्यान होने वाला है इसका लाप देश के लगभग सभी राज्यों को मिलेगा मैं अमरित काल के प्रारम में इस अइतिहासिक अभ्यान के लिए रेल मंत्राले की सराना करता हूँ और सभी देश वाच्यों को बढ़ाई देता हूँ साथियों आज पूरी दुनिया की द्रष्टी भारत पर है वैश्विक्स तर पर भारत की साख बड़ी है भारत को लेकर दुनिया का रवया बड़ला है साथियों रेल्वे को हमारे देश की लाइफ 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 कहा जाता है लेकिन इसके साथ ही हमारे शहरों की पहचान भी शहर के रेलवे स्टेशन से जुड़ी होती है समय के साथ ये रेलवे स्टेशन अब हार्ट अब दे सीटी बन गए है सहर की सारी प्रमुगतिवीदिया रेल्वे स्टेशनों के आसपाची होती है इसलिए आज बहुत आवशक है कि हमारे रेल्वे स्टेशनों को नए आदोलिक स्वरूप में ढाला जाए रेल्वे की जगह का अप्टीमम उटिलाइजेशन किया जाए साथियों जब देश में इतने सारे नए आदोलिक स्टेशन बनेंगे तो उससे विकास को लेकर एक नया माहोल भी बनेगा देशी विदेशी कोई भी परियाटक जब ट्रेन से इन आदोलिक स्टेशनों पर पहुँचेगा तो राज्य की आपके शहर की पहली तस्वीर उसे जरूर प्रभावित करेगी वो यादगार बन जाती है आदोलिक सेवाओं के कारण परियाटन को बढ़ावा मिलेगा स्टेशन के आसपास अच्छी व्यवस्ताएं होने से आर्थी गतिविध्यों को भी बढ़ावा मिलेगा साथ ही जीले की ब्रांडिंग भी होगी साथ ही हो आज़ादी के अमरित काल में देश ने अपनी विरासत पर गर्व का भी संकल्प लिया है ये अमरित रेल्वे स्टेशन उसके भी प्रतिक बनेंगे हमें गर्व से भर देंगे इन स्टेशन में देश की संस्कृती और स्थानी विरासत की जलग दिखेगी जैसे जैपूर रेल्वे स्टेशन में हवामहल आमेर फोर्ट जैसी राजस्तान की दरों की जलग होगी जम्मु कश्मीर का जम्मु तभी रेल्वे स्टेशन प्रसिद्द रगुनादमंदिर से प्रेरित होगा नागालेंड के दिमापूर स्टेशन पर वहां की सोला जनजातियों की लोकल वास्तुकला दिखाई देगी हर अमर्थ स्टेशन शहर की आधुनिक अकांख्शाओं और प्राचिन विरासत का प्रतीक बनेगा देश के विबिन अइतियासिक स्थलों और तिर्थ स्थानों को जोड़ने के लिए इन दिनों देश में एक भारत गवरव यात्रा ट्रेन भारत गवरव ट्रिस ट्रेन भी चले रहे चल रही है शायद आपके ध्यान में आया होगा उसको भी मजबुती दी जा रही है लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह रेलवे का काया कल्प हो रहा है मेट्रो का विस्तार हो रहा है लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह एक के बाद एक नए एक्सप्रेस में बनाए जा रहे हैं लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह तेजी से नए नए एरपोर्ट बनाए जा रहे हैं नए नए अस्पताल बनाए जा रहे हैं नए ने स्कूल बनाए जा रहे हैं जब लोग इस तरह का बडलाव देखते हैं तो ये एहसास और मजबूत होता है कि उनके पैसे से नए भारत का अंदिर्मान हो रहा है आपके बच्चों के उजवल भविश्य की गारंटी इन सब कामों में गारंटी है हमें इस विश्वास को दिनों दिन और मजबूत करना है और भाई बहनों ये जो 508 रेल्वे स्टेशनों का आदुनिकर हुआ है ने ये भी उसी दिशा में उठाया गया कदम है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ अम्रिद भारत स्टेशन्स भारतिय रेल के इस काया कल्प को एक नई उचाई देंगे आओ इस कामती के महने में हम सभी हिंदुस्तानी नए संकल्पों के साथ 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा बारत को विक्सित बनाने के लिए एक नागरिक के नाते मेरी जो भी जिम्मेवारी है उसको अवश्य पूर्ण करूँगा इस संकल्पों के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत शुटकाम नाए आप साथ